मंजिलें मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, मंजिलें मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, पर हम कोशिश ही ना करें ये तो गलत बात। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel super G K trick में। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन के बारे में। देखिए दोस्तों, आज आपका ये जो कॉन्सेप्ट है कि जो सारी कंफ्यूजन रहती है, जो प्रकाश का परावर्तन होता है और अपवर्तन होता है, इसमें हंड्रेड परसेंट जो आपका डाउट है वो क्लियर होने वाला है। अच्छा, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं भैया? रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं भैया? Reflection of light. क्या बोलते हैं भैया? Reflection of light. और इसको क्या बोलते हैं? Refraction of light. क्या बोलते हैं भैया? Refraction of light. तो चलिए दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे प्रकाश का परावर्तन होता क्या है, इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, देखते रहिए बस। मान लीजिए ये कोई चिकनी सतह है और ये पॉलिश किया गया है। क्या है भैया? फिलहाल यहाँ हम उदाहरण लेंगे समतल दर्पण का। किसका लेंगे भैया उदाहरण? समतल दर्पण का। तो होता क्या है, यहाँ एक अभिलंब रेखा होती है। अभिलंब रेखा क्या है? एक काल्पनिक रेखा है, इसको नॉर्मल भी बोलते हैं। तो हिंदी में ही हम पढ़ेंगे अभिलंब। उसके बाद देखिए एक किरण आएगी इधर से, देखिए मान लीजिए टार्च वगैरह है, जो भी रोशनी प्रकाश की आ रही है, मान लीजिए सूर्य की रोशनी, चाहे जो रोशनी हो, इधर आ रही और इधर। तो ये देखिए इसको क्या बोलते हैं भैया? आपतित किरण। क्या बोलते हैं? आपतित किरण। आपको बताया भी है पहले, आपतित, पतित का मतलब क्या होता है? गिरना। क्या होता है भैया? आपतित का मतलब होता है गिरना। देखिए प्रकाश की किरणें आ रही हैं और यहां से रिफ्लेक्ट होंगी, यानी टकराएंगी, और टकरा कर उसी माध्यम में क्या हो जाएंगी? परावर्तित। क्या हो जाएंगी मेरे भाई? उसी माध्यम में परावर्तित हो जाएंगी। और यही घटना क्या है? प्रकाश का परावर्तन। परा, देखिए परा, ऐसे कहते नहीं पड़ा, कोई चीज पड़ा किसी पे, तो क्या है, इस दर्पण पर, समतल दर्पण पर रोशनी पड़ी और उसी दिशा में, यानी उसी मार्ग में, उसी माध्यम में, देखिए ऐसे ही है, इधर तो नहीं आ रहा ना, इस साइड, इस साइड क्या हो गया? परावर्तित हो गया। यही क्या है? प्रकाश का परावर्तन। तो अगर हम कहें जब प्रकाश की किरणें किरणें किसी चिकने पॉलिशदार सतह से टकराती हैं और टकराकर प्रकाश का संपूर्ण अथवा कुछ भाग उसी माध्यम में लौट जाती हैं, और यही लौटने की घटना क्या कहलाती है भैया? प्रकाश का परावर्तन होता है। क्या होता है भैया? प्रकाश का परावर्तन। यहाँ कोण आई होता है, कोण आर होता है, अभी बता, बताएंगे, दो नियम भी होता है इसका। तो देखिए समझिए प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। देखिए जब भी आपको कुछ पढ़ना हो आप आसपास उदाहरण ढूंढिए। देखिए अब हम स्कूल जा रहे हैं, मान लीजिए कहीं पढ़ने जा रहे हैं या कहीं जा रहे हैं, अपने दोस्त को बुलाना है, ये हमारा छत है और वहाँ दोस्त का छत है, तो क्या किया है, वो गलती किया है, उसको बुला रहे हैं, खूब तेज से बुला रहे हैं काफी तेजी से, लेकिन वो सुन नहीं रहा है। तो क्या करेंगे हम, देखिए वो ईयरफोन लगाया हुआ है कान में और सुन नहीं रहा, तो करेंगे क्या हम, एक लिए शीशा दर्पण जिसमें हम चेहरा देखते हैं, आईना जो कहते हैं, ठीक भैया, उसको क्या किए, उधर से सूर्य निकला है, रोशनी ऐसी है, तो उसको क्या किए, ऐसा किए उसके चेहरे पे जाके रोशनी पड़ी। ये देखिए हम यहाँ हैं और दोस्त यहाँ है, तो क्या किए, मान लीजिए ऐसा कुछ ऐसा सिस्टम है, मान लीजिए सूर्य यहाँ से है, यहाँ है, हम रिफ्लेक्ट करके यहाँ रोशनी डाल दिए ऐसा कुछ एंगल बना के, तो क्या हुआ, जब उसके चेहरे पे गई रोशनी तो चौंक गया, तो समझ गया, तो उस, उससे हम बोले भैया चलो अब हमारे साथ। तो यही क्या है घटना भैया, परावर्तन है। क्या है भैया, परावर्तन। कितना आसान है, जो भी पढ़ना हो आपको अपनी भाषा में रिलेट करके पढ़िए, तब मजा आएगा पढ़ने में आपको। अब देखिए इसके दो नियम भी होते हैं। देखिए अब दो नियम हैं, देखिए प्रकाश का जो परावर्तन संबंधी है, दो नियम कौन सा है, देखिए आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही समतल पर होते हैं या तीनों एक ही तल पर होते हैं, पॉइंट पर होते हैं। यहाँ देखिए, ठीक भैया, यही पहला नियम हो गया। क्या हो गया, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल पे होते हैं या समतल पर होते हैं, कुछ भी आप कह सकते हैं। अच्छा दूसरा क्या है, आपतन कोण। ये देखिए जो कोण होता है इसको बोलते हैं आपतन कोण। क्या बोलते हैं, आपतन कोण आई। और ये परावर्तित किरण है, यहाँ हो जाएगा परावर्तन कोण। क्या हो जाएगा भैया, परावर्तन कोण। तो दूसरा रूल क्या है, कोण आई बराबर कोण आर. यहाँ समझ जाएंगे कि आपतन कोण बराबर क्या होता है, परावर्तन कोण के होता है। ठीक भैया, चलिए दोस्तों अब हम पढ़ेंगे अपवर्तन के बारे में, और अपवर्तन के बारे में पढ़ने से पहले कुछ आपको बताएंगे। चलिए दोस्तों फिर हम समझते हैं अब प्रकाश का अपवर्तन, इसके बारे में पढ़ेंगे कि अपवर्तन क्या होता है प्रकाश का। तो देखिए पहले चित्र बना लें थोड़ा, देखिए ये देखिए इसमें क्या होगा, माध्यम दो होंगे। क्या होंगे भैया, एक माध्यम फर्स्ट होगा, एक माध्यम सेकंड होगा, यानी दो माध्यम होंगे। अब देखिए ये क्या होगा, अभिलंब होगा। अब देखिए प्रकाश की किरण, इसकी देखिए परिभाषा कैसे बता रहे हैं आपको, ये देखते रहिए, ये देखिए। तो यहां से क्या करेंगे, जब देखिए परिभाषा यहीं से बन गई, जब प्रकाश की किरणें किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है, जब प्रकाश की किरणें किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है और प्रवेश करने के पश्चात वो अपने मार्ग से क्या होती है भैया, विचलित हो जाती है। क्या होती है, अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। वही घटना क्या है, प्रकाश का अपवर्तन है। क्या है भैया, प्रकाश का अपवर्तन। देखिए जाना तो चाहिए भैया इनको सीधे, लेकिन क्या हुआ, जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम, देखिए ये तो इधर या तो अभिलंब से दूर हट गई या अभिलंब की तरफ, ये भी अभिलंब ही है, अभिलंब की तरफ झुक जाती है। अच्छा, कंफ्यूजन कहाँ है भैया? कंफ्यूजन यहाँ है कब अभिलंब की तरफ झुकती है, कब अभिलंब से दूर हट जाती है। तो यहाँ देखिए, जब ये देखिए अपवर्तन के बारे में, जब प्रकाश की किरणें किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं और प्रवेश करने के पश्चात वो अपने मार्ग से विचलित हो जाती हैं। विचलित का मतलब क्या है? मान लीजिए आप सीधे जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं आप, मान लीजिए क्रिकेट मैच वगैरह हो रहा है, तो क्या किए आप, उधर चले गए, इधर चले गए, क्या हुए आप, विचलित हो गए। क्या हुए? विचलित हो गए। यानी जिस रास्ते पर जाना चाहिए आपको उस रास्ते पर ना जाके इधर या उधर चले गए, तो क्या है, वही विचलन है। वही क्या है, प्रकाश के संदर्भ में वही क्या हो जाएगा, प्रकाश का अपवर्तन। अच्छा, एक बात और करते हैं कि यहाँ कब प्रकाश की किरणें अभिलंब की तरफ झुकती हैं, कब अभिलंब से दूर हटती हैं। तो यहाँ देखेंगे, काफी अच्छे से समझेंगे भैया इसको। तो देखिए दो कंडीशन है, एक सघन है एक विरल है। देखते रहिए, सघन और विरल। अब देखिए आपको याद नहीं होता क्या कैसे होता है। अगर सघन से विरल, देखिए एग्जाम में कैसे पूछा जाएगा, जब प्रकाश की किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करेंगी तो क्या होगा, अभिलंब की तरफ झुकेंगी। दो ही कंडीशन है, या तो अभिलंब की तरफ झुकेंगी या तो अभिलंब से दूर हटेंगी। तो क्या कैसे होगा, अभी पहले आपको बता दें सघन और विरल के बारे में काफी अच्छे से। सघन, घन क्या है भैया, घन, घन मतलब आप समझिए घना, कोई चीज घना है, यानी जैसे बेरन वगैरह लगती है, जो रोपाई करते हैं बेरन वगैरह, ये देखिए पेड़ वगैरह जो लगता है आस पास हो, क्या हो, पास पास हो, वो क्या होता है, घना होता है। और विरल देखिए गांव में क्या कहते हैं, बिडर, क्या कहते हैं, बिडर कहते हैं। विरल को ही क्या कहते हैं भैया, जो है लोग वो क्या कहते हैं, विरल को ही बिडर बोलते हैं। बिडर मतलब कहते हैं भैया हम बीज बोए इसका, वो बिडर बिडर हो गया, इसका मतलब वो दूर दूर हो गया, यानी कि यहाँ एक पौधा, यहाँ एक पौधा, यहाँ एक पौधा। तो यही कॉन्सेप्ट आप ध्यान रखिए, उसके बाद सब कुछ आने वाला है। अब देखिए, अब हम एक कहानी बता रहे हैं, सघन का मतलब आपको बताएंगे शहर, क्या बताएंगे, शहर, और विरल का मतलब गांव, क्योंकि गांव में जो लोग हैं वो दूर दूर रहते हैं और शहर में, यानी जब आप शहर जाते हैं तो वहां भीड़ भाड़ रहती है। यही कॉन्सेप्ट रखिए, सब कुछ याद होने वाला है आपको। अब देखिए कहाँ से जा रहे हैं हम, शहर से जा, यानी कि शहर से लौट रहे हैं। देखिए सघन से विरल आ रहे हैं, तो देखिए शहर से आ रहे हैं कहाँ, गांव में। अब देखिए आ रहे हैं, देखिए भैया आइए आप, तो क्या होगा, डाट डाट करके ये तो रहेगा, ऐसे जाना चाहिए, लेकिन क्या होगा, विरल में आ गए। विरल इसका मतलब क्या है मेरे भाई, आप दूर दूर आ गए तब भी आप झुक के चलोगे, नहीं झुक के चलोगे, किधर जाओगे आप, इधर चले जाओगे। तो अब ये कंडीशन हो गई, जब प्रकाश की किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करेंगी तो प्रकाश की किरणें कहाँ होंगी, अभिलंब से दूर हट जाएंगी। क्या होंगी भैया, अभिलंब से दूर हट जाएंगी। यही कॉन्सेप्ट है। अच्छा अगला देखिए, इसको रफ करते हैं भैया।
अगला देखिए, अगली कंडीशन क्या है आपकी, ये देखिए यहां सघन से विरल था, अब देखिए विरल से क्या हो जाएगा ये सघन। अब देखिए देखते रहिए तो अभिलंब ही है आपका, क्या है ये अभिलंब है। अब देखिए विरल से सघन आ रहे, विरल का मतलब गांव से जा रहे हैं, आप समझिए कॉन्सेप्ट है समझने के लिए, और ये शहर है, क्या है भैया शहर, क्योंकि शहर में ज्यादा भीड़ भाड़ रहती है और गांव में उतनी भीड़ भाड़ नहीं रहती, लोग दूर दूर रहते हैं। तो देखिए यहाँ से आप जा रहे हैं, देखिए क्या हो गया, ये देखिए ऐसे जाना चाहिए डॉट डॉट करके, लेकिन क्या होगा आप गांव से शहर में जा रहे हैं तो क्या होगा, भीड़ भाड़ में जा रहे हैं तब भी आप दूर हो जाएंगे, दूर नहीं होंगे, तब क्या हो जाएंगे आप अभिलंब की तरफ झुक जाएंगे। नहीं झुकेंगे तो क्या होगा, झुका दिए जाओगे, क्योंकि भीड़ भाड़ रहती है, इधर नहीं भाग पाओगे इस वजह से। ठीक भैया, तो उम्मीद करता हूं देखिए आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि परावर्तन क्या होता है प्रकाश का और अपवर्तन क्या होता है काफी अच्छे से। और जब विरल से सघन माध्यम में प्रकाश की किरणें जाती हैं तो क्या होता है, अभिलंब की तरफ झुकती हैं या अभिलंब से दूर हटती हैं। ये सारा डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। चलिए दोस्त देखिए एक बात और बता दें आपको चलते चलते कि देखिए जो मछुआरा होता है, देखिए मछुआरा उसका जो देखिए या पेंसिल आप देखते हैं या कुछ भी देख लीजिए, बाल्टी ले लीजिए, उसकी पेंदी जो होती है जब आप पानी भरते हैं तो पेंदी ऐसी लगती है उठी उठी, वो किसका कारण है, परावर परावर्तन का नहीं भैया, अपवर्तन का कारण है। या पेंसिल आप डालते हैं ग्लास में, कांच का ग्लास ले लीजिए, उसमें पानी भरिए, पेंसिल डाली तो टेढ़ी सी दिखाई देती है, किसके कारण भैया, अपवर्तन के कारण। क्यों, जब भी जहां दो माध्यम हो वही। और देखिए एक क्वेश्चन ये आता है, कोई मछुआरा है वो मछली को कांटे से मार रहा है, ठीक भैया, ऐसा कुछ कर रहा है, ऐसा कुछ है, उससे मार रहा है, तो क्या करेगा वो मछली को किधर मारे, या क्या कारण है कि जो उसका निशाना है वो चूक जाता है, किसके कारण, अपवर्तन के ही कारण। किसके कारण भैया, अपवर्तन के कारण। अच्छा उसको निशाना लगाना हो सही से तो किधर लगाए, मान लीजिए ये मछली है, ये एक मछुआरा है, समझिए ध्यान से, ये देखिए कुछ लिया है अपना हथियार वगैरह। अब देखिए इस यहाँ मछली है, ये देखिए मछली वगैरह है ऐसे कुछ करके, ठीक भैया, तो ये किस साइड मारे, यानी कि उसको किस साइड चोट मारे पहुंचाए कि उसको लग जाए, तो क्या करेगा वो आगे की तरफ आघात करेगा, आगे की तरफ चोट मारेगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ख्याल रखना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।